कि अलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक टो मैं चैनल आज के इस अनलेस्स वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अपोलो टायर सेयर के उपर इससे पहले भी हम लोग ने इस स्टॉक के उपर डिसकसन किया था अगस्त को हम लोगों ने वहां पर डिसकसन किया था उस टाइम में स्टॉक के राउंड ट्रेड हो रहा था करेंट लिए बातों पर हम लोग एक एक करके डिसकसन करेंगे आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखेगा वीडियो को लाश्ट तक देखेगा चैनल पहली बा कर सकाई नहीं किया है, तो चैनल को सब्सकाइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस् कर लिजेए साती सात्य साथ साथ notification पर क्लिक करके All को को भी स्लेक कर लिजेए जिसे के आप लाहों को भी latest notification मिलता है गा, अब बात करते हैं अपने 52 वीक हाई पर ट्रेड कर रहा है अगर हम लोग यहाँ पर देखेंगे हम लोग को देखने मा रहा है को अगर हम लोग यहां पर देखेंगे तो अपने all-time high पर आज ग्लोज हुआ है all time high आपको stock का जो है यहाँ पे आपको 300 से भी ज्यादा का है 302K round का है बट closing जो है कभी भी आपको उस level पे नहीं हुआ है तो stock आज अपने all time high पे यहाँ पे आपको stock close हुआ है तो चलिके अब details हम लोग जो है आपको chart के ओपर discussion करते हैं जो daily chart हम लोगों के सामने दिख रहा है सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे weekly chart के ओपर देखेंगे तो stock इस से पहले इन सभी levels पे आपको इस से पहले भी आया था 2018 में भी इस level पे आया था बट यहाँ पर आपको stock ने closing नहीं दिया था इस level पे देखेंगे तो stock में closing इस level पे नहीं हुआ था but finally stock जो है आज अपने all time high पे close हो चुका है तो यहाँ पे stock में जबहुत होती जबरदस्त momentum हम लोगों को देखने में आ रहा है अगर इसी sector के और भी company की बात करें तो c8 tire में भी जो है काफी अच्छा momentum हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है साथ ही साथ अगर हम लोग बात करें MRF tire में भी आज almost आपको 8% का यहाँ पे हम लोगों को gain देखने को मिला तो इस sector में जो है आपको काफी bullishness अभी दिख रहा है currently अगर हम लोग यहाँ पे chart pattern के ऊपर बात करें तो weekly chart जो है यह आपको कल over होने वाला है लेकिन अगर weekly chart के ऊपर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो clearly हम लोगों को दिख रहा है जो आपको 250 के level के ऊपर stock में एक 15% जो है आपको breakout level से ऊपर अभी ट्रेड कर रहा है weekly chart के basis पर हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो weekly chart के basis पर clearly हम लोगों को लग रहा है जो एक retracement यहाँ पर pending है तो सबसे पहली बात अगर आपको यहाँ पर 5-6 महने के लिए इस stock को लेना है या फिर साल भर के लिए stock को लेना तरेली देखने को मिल रहा है और clearly अगर हम लोग देखेंगे तो 170 के level से stock 300 के level पर trade कर रहा है और only one negative candle हम लोगों को यहाँ पर in between में देखने को मिल रहा है कहीं पर भी negative candle नहीं है तो इसलिए अगर आपको यहाँ पर long term के लिए invest करना है तो आपको यहाँ पर wait करना चाहिए already आपके portfolio में है नीचे की level से तो आप continue hold करके रख सकते हैं लेगिन phrase position long term के लिए बनाना है तो आपको यहाँ पर wait करना चाहिए एक retracement का wait कीजिए उसके बाद आप entry कर सकते हैं अब अगर यहाँ पर हम लोग बात करें जो stock में अगर short term के trading के लिए अगर हम लोग यहाँ पर फिर आपको 4-5 trading session के लिए तो हम लोग यहाँ पर short trade यहाँ पर ले सकते हैं हम लोगों का entry होना चाहिए आज के high के उपर अगर यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो आज का high है आपको 301.5 का 302 के उपर अगर कल यह stock निकलता है तो हम लोग यहाँ पर जो है entry आपको ले सकते है नीचे की side जो आपका stop loss होना चाहिए stop loss होना चाहिए 275 के नीचे 25-26 point का आपका overall यहाँ पर loss होने वाला है लेकिन उपर की side आपका target होना चाहिए minimum 50-70 point का minimum target होना चाहिए उसके उपर अगर निकलेगा तो आपको 100 point तक का भी target देखने को मिल सकता है लेकिन थोड़ा सा इसमें भी time लगेगा यह भी आपको बिलकुल ही quick नहीं होगा इसमें भी आपको one month तक का time लग सकता है इसलिए आप यह मत expect करना जो आपको यहाँ पर जो है बिलकुल ही quick rally मिल करना चाहिए क्योंकि stock already almost आपको 100% का rally कर चुका है lower level से तो धोरा सा यहाँ पर आपको stock को halt करना चाहिए उसके आद फिर वापस से rally continue हो सकता है तो I hope आप लोगोंने सभी levels को note down कर लिया होगा तगर आप लोगों को वीडियो पसंदाया हो analysis अच्छा लगा हो वीडियो को ल